So hello everyone, आज के वीडियो में आप सबका स्वागत है। आज के दिन दो वीडियोस अपलोड होंगे, मतलब आज दिन भर में आपको दो वीडियोस मिलने वाले हैं। मैंने आपको पहले भी बताया था कि पहले मैं दिन के एक वीडियोस अपलोड करता था, कल तक आज से दिन के दो वीडियोस अपलोड होंगे एंड आगे और भी वीडियोस इंक्रीज हो सकते हैं। पर डे वीडियोस का जो नंबर है वो इंक्रीज हो सकता है, क्योंकि यार कंटेंट काफ़ी अच्छा आने वाला है और एजुकेशनल पर्पस से काफ़ी हेल्प करेगा आपको। तो सब्सक्राइब ज़रूरी है, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस करके डेफिनेटली ऑल पे सेट कर देना एंड वीडियोस को लाइक तो करना ही। आगे बढ़ते हैं, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कमेंट रिक्वेस्ट के बारे में। अगर आपको कोई भी डाउट है किसी भी स्टॉक से लेकर के, आप जस्ट कमेंट कर सकते हो एंड मुझे बता सकते हो कि मुझे इस पर्टिकुलर स्टॉक के बारे में, इसके फंडामेंटल्स के बारे में जानना है, इसके टेक्निकल्स के बारे में जानना है, इसका बिजनेस जानना है। और अगर आपका और भी कोई यूनिक डाउट है अपना तो वो भी आप पूछ सकते हो। तो कमेंट जो रिक्वेस्ट आया हुआ है वो आप यहाँ पे देख सकते हो। इन्होंने कहा हुआ है कि make a video on Uniparts, तो ये स्टॉक का नाम है, इसका फ्यूचर क्या है एंड फिफ्टी परसेंट कैगर होगा क्या, इन्होंने पूछा हुआ है कि फिफ्टी परसेंट प्राइस का कैगर हो सकता है क्या। इसके ऊपर जनरली तो मैं बात नहीं करता हूँ वीडियो में, आपको पता होगा, बट बात करेंगे क्योंकि इन्होंने स्पेशली पूछा हुआ है तो, और ईवी से रिलेटेड है, इन्होंने बाद में लिखा हुआ है इस चीज़ को, ठीक है। तो आ, बात करते हैं एंड यहाँ पे सबसे पहले मैं आना चाहूँगा, एक सेकंड, हाँ, तो यहाँ पे मैं सबसे पहले आना चाहूँगा यहाँ पे मार्केट कैप पे इसके, तो 2600 करोड़ का इसका मार्केट कैप है। आप यहाँ पे Uniparts India देख सकते हो। एक स्मॉल कैप कंपनी है। स्मॉल कैप कंपनी का मतलब रिस्क बहुत ज़्यादा है एंड रिस्क ज़्यादा होने का मतलब अगर आप ज़्यादा रिस्क लोगे, सिंपल सी बात है, आपके रिटर्न्स भी ज़्यादा बनेंगे। तो इस चीज़ को भी आपको याद रखना है, लेकिन रिटर्न्स को आपको बस याद नहीं रखना है, रिस्क को भी आपको याद रखना है। बहुत लोग रिटर्न्स को याद रखते हैं और उसके बाद जब घट जाता है, पैसा ख़त्म हो जाता है, मतलब रिस्क ऑब्वियसली जब लॉस हो जाता है उनको, तो फिर उनको याद आता है कि हाँ भाई इसमें रिस्क भी था। तो वो चीज़ है। दूसरी बात यार, मैं इस वीडियो में कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ, किसी भी तरह का कोई भी कॉल टिप रिकमेंडेशन नहीं है, प्योरली एजुकेशनल पर्पस का ये वीडियो है। और आपको वैसे भी वीडियो देख करके लगेगा कि ये वीडियो एजुकेशनल पर्पस से भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना मैं नॉर्मली एनालिसिस करूँगा। स्टार्ट करते हैं विदाउट एनी डिले। सबसे पहले मैं इसके प्रॉफिट एंड लॉस पे जाना चाहूँगा। एक चीज़ मैं आपको सबसे पहले दिखा देना चाहूँगा, बट मतलब थोड़ा सा बाद में, बट वो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, तो स्किप मत करना वीडियो को। देखो सबसे पहले प्रॉफिट एंड लॉस में मैं हमेशा आपको सेल्स बोलता हूँ देखने के लिए। आप इसके सेल्स देखो आठ सौ पाँच हज़ार, फिर नौ सौ, नौ सौ, बारह सौ, तेरह सौ, तेरह सौ, ठीक है। ओवरऑल यहाँ पे जो है ग्रोथ है, ऑब्वियसली है। बीच में थोड़ा सा ये नीचे आ गया था क्योंकि कोरोना का टाइम था, उसके बाद रिकवरी हुई, बहुत अच्छी रिकवरी हुई एंड उसके बाद फिर से इंक्रीज हुआ। और अभी टीटीएम का नंबर अगर आप देखोगे तो नॉर्मल सा है, लेकिन हाँ आप इसे छोड़ भी सकते हो, आप यहीं तक का नंबर देखो, ठीक है। खैर यहाँ पे अगर मैं बताऊँ तो मुझे सेल्स कुछ ज़्यादा नहीं लगा, मतलब ग्रोथ है बिल्कुल है जैसा मैंने कहा था, लेकिन कुछ ज़्यादा ग्रोथ नहीं है। दूसरी बात, यहाँ पे अगर आप नेट प्रॉफिट देखोगे forty four seventy, sixty three, eight ninety one, one sixty nine, two hundred five और वन नाइन्टी वन टीटीएम का अगर आप देखोगे तो ओवरऑल नेट प्रॉफिट मुझे थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगा एंड ऑब्वियसली सेल्स से तो ज़्यादा अच्छा है नेट प्रॉफिट, मतलब टॉप लाइन से ज़्यादा बॉटम लाइन है, ये एक अच्छी बात है। नेट प्रॉफिट अपने आप में भी एक अच्छे परसेंटेज से ग्रो कर रहा है, ग्रोथ उसका ठीक है, प्रॉफिट ग्रोथ जिसको कहते हैं।
लेकिन जो सेल्स ग्रोथ है, कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ, मैं आपको परसेंटेज बेसिस पे भी दिखाऊंगा। तो सेल्स ग्रोथ मुझे पहला तो इनकंसिस्टेंट लगा, ठीक है, थोड़ा सा इनकंसिस्टेंट लगा। दूसरी बात, ये इनकंसिस्टेंट वाली बात अगर मैं हटा भी दूं तो मेन बात है ये, जो कि दूसरी बात है, वो क्या है, वो ये है कि इसका ग्रोथ मुझे कम लगा। एक होता है ग्रोथ इस तरह का, एक होता है ग्रोथ इस तरह का, एक होता है ग्रोथ इस तरह का, तीनों ही ऊपर जा रहे हैं, लेकिन ये ज़्यादा ऊपर जा रहा है, ये थोड़ा कम ऊपर जा रहा है, ये और भी कम ऊपर जा रहा है। तो ये चीज़ है कि ये ऊपर तो जा रहा है बट बहुत धीरे ऊपर जा रहा है। अगर आप यहाँ पे ईपीएस देखोगे तो उन्नीस रुपये का ईपीएस था, जो कि अभी लगभग बयालीस पैंतालीस रुपये तक जा चुका है। तो ईपीएस में भी ऑब्वियसली ग्रोथ है एंड जैसे मैंने कहा कि नेट प्रॉफिट अच्छा है तो ईपीएस भी उसी से डराइव होता है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे सेल्स ग्रोथ अगर देखोगे तीन साल का पंद्रह परसेंट है, टीटीएम का इलेवन परसेंट है, fifteen percent is very very below average आप कह सकते हो, एकदम ही ओके ओके सा है, इलेवन परसेंट is not good. तो सेल्स ग्रोथ मुझे अच्छा नहीं लगा और इसके ऊपर का डेटा अवेलेबल नहीं है। प्रॉफिट ग्रोथ जो है फिफ्टी थ्री परसेंट है तीन साल का, which is very good. TTM twenty two percent है, विच इज गुड, बट अगर आप सेल्स ग्रोथ इलेवन परसेंट कर रहे हो तो उस हिसाब से मुझे सही है। लेकिन अगर आप सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट ग्रोथ को देखोगे, इसको अगर मैं ढक देता हूं तो twenty two percent is okay okay. तो ओवरऑल प्रॉफिट ग्रोथ जो है सेल्स ग्रोथ के हिसाब से तो मुझे अच्छा ही लगा। एंड इसका एक रीजन भी है। इसका क्या रीजन है? इसका रीजन है मार्जिन। कंपनी मार्जिन जो है आप देखो ग्यारह परसेंट का मार्जिन हुआ, फिर तेरह हुआ, फिर ग्यारह तेरह, फिर बाईस हुआ और अभी बाईस ही चल रहा है, बाईस इक्कीस। तो यहाँ पे इन्होंने मार्जिन इंक्रीज किया है, इसी वजह से जो इनका प्रॉफिट ज़्यादा इंक्रीज हुआ है। और आरओई अगर आप देखोगे यहाँ पे स्टॉक प्राइस के अगर तो कुछ है नहीं। आरओई अगर आप देखोगे तो आरओई यहाँ पे पच्चीस परसेंट था तीन साल का और अभी लास्ट ईयर का सत्ताईस परसेंट हुआ है और आरओई भी यहाँ पे इंक्रीज हुआ है। तो ये भी अच्छी बात है। ओवरऑल यहाँ पे जो है मुझे एक अच्छी बात क्या लगी कि मार्जिन इंक्रीज हुआ है और इसी वजह से आरओई भी अच्छा आया हुआ है, प्रॉफिट ग्रोथ भी अच्छा हुआ है। तो ये सब सही है, बट मुझे सेल्स में थोड़ा प्रॉब्लम लग रहा है। सेल्स मतलब प्रॉब्लम नहीं है, बहुत कम है सेल्स का ग्रोथ, वो चीज़ है। और इक्वली होना चाहिए। मैं आपको हमेशा कहता हूं कि अगर कोई एक पैरामीटर नीचे चला जाता है तो उसको बैलेंस करने के लिए बाकी पैरामीटर्स को नीचे जाना होगा या तो उस पैरामीटर को वापस से ऊपर आना होगा, यही चीज़ होता है। और इन दोनों में से कोई एक चीज़ हो गई, मतलब क्या सिंपल मतलब है, अगर आरओई कम है, जैसे यहाँ पे इसी केस में देखते हैं, यहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ अच्छा है, आरओई अच्छा है, ईपीएस ग्रोथ भी अच्छा है, लेकिन सेल्स ग्रोथ उतना अच्छा नहीं है, बहुत ही एवरेज सा है, ओके ओके सा है। तो अब बैलेंस करने के लिए या तो सेल्स ग्रोथ को ऊपर जाना होगा या तो इन सबको थोड़ा थोड़ा करके नीचे आना होगा। और अब अगर सेल्स ग्रोथ ऊपर जाता है बहुत अच्छी बात है, एंड अगर ऊपर नहीं जाता है तो बाकी आपको पता है और मैंने आपको भी बताया भी। तो ये तो बात हो गई कि इसका नंबर कैसा था कैसा नहीं था। मैंने आपको बोला कि मैं आपको एक बात बताऊंगा जो आपको काम आएगा, जो कि इंपॉर्टेंट बात है। मैं आपको हमेशा बोलता हूँ कि आप कंसोलिडेटेड नंबर्स को देखा करो। एंड हाँ, अगर आप इसको छोड़ के भी देखोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि दो हज़ार चौदह का है, मैं बोलना भूल गया था, तो इसको आप हटा देना, ठीक है, क्योंकि बीच में जो है जो दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार सोलह, सत्रह, अठारह ये डेटा नहीं है हमारे पास, तो इसको हटा देना, आप यही डेटा यहाँ से ही देखो, ठीक है। और बाकी तो आ, मैं जैसे कहता हूँ कि कंसोलिडेटेड नंबर्स को ही आपको देखना चाहिए। अब मैं आपको बताता हूँ क्यों देखना चाहिए, ठीक है। पहली बात, कंसोलिडेटेड नंबर्स के हिसाब से ही स्टॉक प्राइस का मूवमेंट होता है, ठीक है। मतलब स्टॉक प्राइस जो है कंसोलिडेटेड नंबर्स को देख करके मूव करता है। दूसरी बात, अगर आप इसके स्टैंडअलोन को देखोगे, ठीक है, तो यहाँ पे आपको डेटा तो मिलेगा, थोड़ा ज़्यादा ही मिल जाएगा मेरे हिसाब से, जो भी है। तो यहाँ पे डेटा आपको दिख रहा है। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे तीन साल का सेल्स ग्रोथ कितना है, ट्वेंटी परसेंट है। पाँच साल का अगर आप देखो या तीन साल का ही, चलो तीन साल का प्रॉफिट ग्रोथ कितना है, एक सौ ग्यारह परसेंट, जबकि कंसोलिडेटेड में ये फिफ्टी परसेंट था, फिफ्टी थ्री परसेंट था। यहाँ पे कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट है, जबकि वहां पे कंसोलिडेटेड में ये फिफ्टीन परसेंट था। आरओई लास्ट ईयर का यहाँ पे थर्टी थ्री परसेंट है, जबकि वहां पे ट्वेंटी सेवन परसेंट था। अगर मैं आपको ये डेटा बताता ऐसे करके कि यहाँ पे आरओई यार बहुत अच्छा है थर्टी थ्री परसेंट, आपको खुद भी पता है यार ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी एट परसेंट का आरओई is good, but मैं आपको हमेशा कहता हूँ अगर आरओई थर्टी के ऊपर है तो ये बहुत अच्छी बात है, और यहाँ पे आरओई थर्टी के ऊपर था तो मैं कहता ये बहुत अच्छी बात है। प्रॉफिट ग्रोथ एक सौ ग्यारह परसेंट बहुत अच्छी बात है, पाँच साल का इकसठ परसेंट बहुत अच्छी बात है। यहाँ पे अगर आप तीन साल का देखोगे बीस परसेंट का सेल्स ग्रोथ है, बहुत अच्छी बात है, सब अच्छा अच्छा होता है, ठीक है। यहाँ पे अगर आप नॉर्मल नंबर्स को भी देखोगे तो इसमें आपको थोड़ा अच्छा ग्रोथ देखने मिलेगा, लेकिन आपको स्टैंडअलोन नहीं देखना है। और इसी वजह से मैं आपको कहता हूँ आपको स्टैंडअलोन नहीं देखना है। क्यों? क्योंकि ये नंबर्स आपको थोड़ा अलग डेटा बताता, ये थोड़े ज़्यादा अच्छे नंबर्स दिख रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे भी अगर आप देखोगे वही सेम चीज़ है, मार्जिन जो है वो इंक्रीज हो रहा है, यहाँ पे अठारह परसेंट का मार्जिन है, बट यहाँ पे डेटा थोड़ा ज़्यादा अच्छा होता, इसकी वजह से आप थोड़ा ज़्यादा पॉजिटिव हो जाते हैं। लेकिन जो रियल पिक्चर है वो आपको दिखाएगा कंसोलिडेटेड नंबर्स, जहाँ पे आपको जो है परसेंटेज वो सही दिखेगा, एंड इसी हिसाब से जो है इन्हीं चीज़ों को देख करके जो है स्टॉक प्राइस का मूवमेंट होता है। तो ऑलवेज आपको कंसोलिडेटेड नंबर्स को ही देखना है, क्योंकि कभी-कभी स्टैंडअलोन नंबर्स देखो कभी-कभी तो ना सेम आते हैं, लगभग सेम होते हैं, एक दो परसेंट का अंतर होता है, लेकिन कभी-कभी ज़्यादा अंतर आ जाता है, जैसे कि फिफ्टी परसेंट का अंतर आ गया था प्रॉफिट ग्रोथ में, यहाँ पे फिफ्टी थ्री था, वहाँ पे वन हंड्रेड इलेवन था। तो ये सब अंतर की वजह से जो है ये कुछ हद तक आपको मिसलीड कर सकता है। तो यही मुझे आपको बताना था, और ये चीज़ आपको हर जगह यूज़ होगा, आप अब याद रखोगे इस चीज़ को कि हमेशा कंसोलिडेटेड फिगर्स इन करोड़्स ही देखना है। हाँ, आप करोड़्स में देखो, लाख में देखो, उससे मतलब नहीं है, बट कंसोलिडेटेड फिगर देखना है। आगे बढ़ते हैं, बैलेंस शीट पे चलते हैं। यहाँ पे रिजर्व्स आप देख सकते हो सात सौ करोड़ के रिजर्व्स है, बोरिंग इकसठ करोड़ की है। एक और अच्छी बात क्या है कि कंपनी ने बोरिंग्स को काफी कम किया है। अगर आप देखोगे पहले ज्यादा बोरिंग्स थी, उसके बाद इन्होंने धीरे धीरे कम किया इस बोरिंग्स को, एंड साथ ही साथ इन्होंने रिजर्व्स को भी इंक्रीज किया है, which is also a good thing. अगर आप देखोगे लॉन्ग टर्म बोरिंग नौ करोड़ का है, शॉर्ट टर्म बोरिंग आठ करोड़ का है, लाइबिलिटीज इनके पास कुछ तैंतालीस करोड़ की है। मतलब जो एक्चुअल शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म बोरिंग को मिला करके जो बोरिंग होती है वो इनके पास लगभग सत्रह करोड़ के आसपास है, साढ़े सत्रह करोड़ आप कह लो के आसपास इनकी बोरोइंग है, जो कि इक्वली डिवाइडेड है लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म में। तो बोरोइंग एक तो बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं है, उसके ऊपर से वेल डिस्ट्रीब्यूटेड है, कोई दिक्कत नहीं है। C W I P around सात दस करोड़ का सी डब्ल्यू I P है। इन्वेस्टर्स के ऊपर चलते हैं, यहाँ पे प्रमोटर्स का होल्डिंग मुझे काफ़ी अच्छा लगा, यहाँ पे sixty five point six percent के आसपास का होल्डिंग है। मैं, मैं हमेशा कहता हूँ अगर स्मॉल कैप है तो 65 के ऊपर की होल्डिंग होनी चाहिए, तो अच्छी बात होती है। उसके साथ यहाँ पे एफ I I का भी बहुत अच्छा होल्डिंग है, अराउंड 5.48% का। हाँ, ये बात है कि धीरे धीरे कम हो रहा है थोड़ा सा, बट हाँ अभी भी काफ़ी अच्छा होल्डिंग है। अगर आप देखोगे डी I S का होल्डिंग अराउंड 11% है और ये इंक्रीज हुआ है, ये भी अच्छी बात है। पब्लिक का होल्डिंग 16% है एंड अदर्स का होल्डिंग 1.5% है। पब्लिक का होल्डिंग 16 है, इसमें पूरा का पूरा रिटेल इन्वेस्टर ही है और मैं हमेशा कहता हूँ रिटेल इन्वेस्टर जितना कम उतनी अच्छी बात। यहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर 16% है, 16.5% which is very less, तो मुझे ये काफ़ी अच्छा लगा। ओवरऑल अब बात करते हैं मुझे क्या-क्या चीज़ें अच्छी लगी, क्या-क्या चीज़ें अच्छी नहीं लगी। देखो मैं आपको एक बात बताता हूँ, ये बात आपको हमेशा देखने मिलेगी, आप अगर परफेक्शन खोजने जाओगे कि मैं ऐसा एक शेयर लूंगा जो एकदम परफेक्ट होगा, आपको ये नहीं मिलेगा। अब बोलो, बहुत लोगों को लगेगा यार मुझे तो मिल गया था, मुझे मिला था जिसका ये भी अच्छा था वो भी अच्छा था, सब कुछ अच्छा था, लेकिन आप देखोगे वो स्टॉक फिर चलेगा ही नहीं, ठीक है। तो कोई चीज़ परफेक्ट नहीं होता है, कहीं ना कहीं पे उसका कुछ ना कुछ ऊपर नीचे रहेगा ही। अगर वो नहीं रहेगा ऊपर नीचे सब अगर अच्छा है सब कुछ, तो देखोगे स्टॉक ही नहीं चला लास्ट में, ठीक है। तो इसीलिए मैं अब बात करूंगा क्या क्या चीज़ें मुझे अच्छी लगी, क्या क्या चीज़ें मुझे खराब लगी। देखो shareholding pattern is very good, मुझे अच्छा लगा। Balance sheet is overall very good, इसमें बहुत चीज़ें मुझे अच्छी लगी, जिसमें से पहला है बोरिंग्स का, बोरिंग्स का कम होना, मतलब यहाँ पे जो बोरिंग्स डिक्रीज हुए हैं ये एक बहुत अच्छी बात है। उसके साथ यहाँ पे जो है रिजर्व्स भी काफ़ी अच्छा है और ये सब कुछ तो है ही। प्रॉफिट एंड लॉस में मुझे प्रॉफिट ग्रोथ अच्छा लगा, सेल्स ग्रोथ अच्छा नहीं लगा, ठीक है, और आरओई जो है वो भी मुझे अच्छा लगा। अब यहाँ पे क्या है, अगर सेल्स ग्रोथ नहीं होगा तो इनडायरेक्टली और डायरेक्टली अगेन वही बात, ये आरओई और प्रॉफिट ग्रोथ को ही अफेक्ट करने वाला है, ईपीएस ग्रोथ को अफेक्ट करने वाला है और कुछ नहीं। और अगर सेल्स ग्रोथ वापस से कितना होना चाहिए मैं आपको बताता हूँ, अराउंड आप मान करके चलो 25 के आसपास, तो इसे मान करके ही चलो, ठीक है। और अगर उससे ज़्यादा होता है तो और अच्छी बात है। अभी कितना है, 15 है, तो लगभग 10% और चाहिए तो, और उसे मेंटेन भी करना है। ऐसा नहीं कि आपने एक बार एक साल कर लिया 25% का सेल्स ग्रोथ और नहीं करना है, आपको हमेशा उसे करते रहना है, उसे इंक्रीज करना है। तो फिर जो है यहाँ पे बैलेंस थोड़ा बैठेगा। तो यहाँ पे मुझे थोड़ा सा गड़बड़ी लगा। एंड जैसे मैंने कहा यार, कोई भी चीज़ हमेशा आपको एकदम मतलब पिक्चर परफेक्ट जिसको कहते हैं ना, वो नहीं मिलेगा आपको। आगे चलते हैं, टेक्निकल्स पे थोड़ा चलते हैं। यहाँ पे अगर देखोगे तो ये एक जोन है जहाँ पे स्टॉक जो है जब भी आता है कंसोलिडेट करता है। यहाँ से निकला, इसके नीचे नहीं गया, उसके बाद फिर यहाँ पे आया कंसोलिडेट किया, इसके ऊपर गया, उसके बाद फिर यहाँ पे आया, अब जो है फिर यहाँ पे घुसने की कोशिश कर रहा है, थोड़ी सपोर्ट यहाँ पे लेने की भी कोशिश कर रहा है। अब देखना है कि यहाँ पे आगे क्या होता है। मुझे ऐसा लगता है, ठीक है, कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अगेन मैं बता दूं, मुझे ऐसा लगता है कि अगर ये इन दोनों जोन के बीच में फिर से आया तो फिर से मुझे लगता है फंसेगा, ठीक है, इस तरह से जैसे फंसा था दो बार वैसे ही फिर से फंसेगा। अगर यहाँ से ये सपोर्ट लेकर के ऊपर निकल गया, 50 डेज के ऊपर इसने क्लोजिंग दे दी, तो उसके बाद ये जो है इससे सपोर्ट लेकर के इस जोन से ऊपर वाले रेजिस्टेंस से सपोर्ट लेकर के फिर से ऊपर अपने रास्ते निकल जाएगा। और अगर ये, अगर आप पूछोगे क्या ये ब्रेक कर सकता है, तो हाँ, चांसेस तो वैसे बहुत कम है इसके ब्रेक होने के, क्योंकि ये बहुत स्ट्रांग है। बट अगर ब्रेक भी होता है तो मुझे नहीं लगता है इससे ज़्यादा नीचे ये गिरेगा। उसके जस्ट नीचे ही एक और सपोर्ट है which is also a very strong support, तो ये भी है। बट हाँ, मुझे बहुत कम चांसेस लगता है। बाकी देखते हैं आगे क्या होगा। लेवल्स मैंने आपको बता दिए हैं, रेजिस्टेंस के कुछ लेवल्स तो नॉर्मल है, यहाँ पे एक और बना लेना, यहाँ पे एक और बना लेना, बात खत्म। और ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे देख सकते हो पहले भी यहाँ पे कंसोलिडेशन देखने मिला था और वहाँ से रेजिस्टेंस मिला है। तो ठीक है यार, इन्हीं सब के साथ एंड करते हैं वीडियो को। मैं आपको पहले भी एक और बात लास्ट बता दूं कि यार कोई रिकमेंडेशन नहीं है इस वीडियो में, ठीक है। मैं कोई बाइंग सेलिंग के लिए रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ, प्योरली एजुकेशनल पर्पस का वीडियो था, जो आपको करना है खुद से एनालाइज करके करना है। और इसी के साथ एंड करते हैं वीडियो को। जहाँ तक बात रही, एंड हाँ मैंने एक चीज़ यहाँ पे मैं भूल गया, जहाँ तक बात रही फिफ्टी परसेंट क्या अगर होगा क्या, तो यार ये तो कोई भी नहीं कह सकता फिफ्टी परसेंट क्या अगर होगा क्या। देखो यार अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि हाँ हो सकता है, नहीं हो सकता है, वो वाली बात है, बट कंफर्म तो किसी को नहीं पता। मुझे लगता है मुश्किल होगा थोड़ा सा फिफ्टी परसेंट क्या अगर होना, ऐसा नहीं है नहीं हो सकता है, हो सकता है, बट थोड़ा मुश्किल होगा। बट अगेन कोई रिकमेंडेशन नहीं है। एंड करते हैं वीडियो को, बाय बाय, जय हिंद एंड thanks for watching.